हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे dihedral group के बारे में। Dihedral group very very important है C S I R NET J R F, GATE और दूसरे जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है Mathematics के उन सब में, इवन एम एस सी वाले स्टूडेंट्स के लिए भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो आज हम इसका बेसिक स्ट्रक्चर समझेंगे, क्या होता है dihedral group और ये कैसे वर्क करता है, ऑर्डर क्या है, ये सब। उसके बाद इस पे बेस्ड जो कुछ क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करेंगे। ओके, तो dihedral group को हम डिनोट करते हैं डी एन से, ठीक है। और इसको ऐसे डिफाइन किया जाता है कि x to the power i, y to the power j, ये जस्ट नोटेशन है, x to the power i, y to the power j, x square equal to identity, y to the power n equal to identity, x y equal to y inverse x, i goes from zero to one and j goes from zero to n minus one. N क्या है? एन, ये डी एन वाला एन जो है, ये, ये वाला एन है। यहाँ पर जहाँ पर जैसे यहाँ डी फाइव की बात करें या डी फोर की बात करें तो यहाँ पर हम थ्री तक जाएंगे, जीरो से लेके थ्री तक। अगर थ्री की बात करें मतलब कि उस एलिमेंट को, वो उस एलिमेंट का ऑर्डर जो होगा उसमें जो y है उसका ऑर्डर हो जाएगा थ्री, क्योंकि हम e की पावर थ्री करने पर आइडेंटिटी आएगा उस कंडीशन में। ओके, तो ये बेसिकली इसको, इसकी डेफिनेशन है कि डी एन को कैसे डिफाइन करते हैं, ये इसकी डेफिनेशन है। और डिनोट करते हैं सिंपल इसको डी एन से। ऑर्डर कितना है इसका? ऑर्डर होता है टू एन, ठीक है। जितने जैसे डी एन डी फोर की बात करें तो टू इंटू फोर मतलब एट एलिमेंट हो जाएंगे उसके ऊपर, उसके अंदर। तो नंबर ऑफ एलिमेंट कितने होते हैं डी एन के अंदर, वो होते हैं two times of n. Okay, ये बात बहुत सिंपल है और क्लियर हो जानी चाहिए आपको। ये, ये क्या है बेसिकली, ये जो हमने लिखा है x to the power i, y to the power j, ये इसके जनरेटर्स हैं, इससे जनरेट होता है ये, ठीक है। हम इसे कह सकते हैं कि ये दोनों जो है ना, ये, ये है जनरेटर, जनरेटर। और ये ये जो है ना बेसिकली ये x to the power i और ये, ये क्या है, ये इसके रोटेशन है, रिफ्लेक्शन है, ठीक है। जैसे, जैसे अगर हम बात करें, ये जो हम यहाँ पर लिखते हैं ये क्या है, ये रोटेशन को बताता है, ये इसके, ये इसके रिफ्लेक्शन को बताता है, और ये वाली चीज़ जो है दोनों ये वाली मिला करके ये इतना पार्ट, ये इसके रोटेशन को बताता है। इसको हम समझेंगे, इसकी हम टेबल बताएंगे कैसे इसकी कंपोजिशन टेबल वर्क करती है, ये वर्क कैसे करता है, कंपोजिशन कैसे वर्क करता है, रिफ्लेक्शन और रोटेशन से क्या मतलब है, इसको भी डिस्कस करेंगे। अभी तो हम इसकी बेसिक एक जो मैथमेटिकल फॉर्मेट है, इसका डेफिनेशन है, वो आपको बता रहे हैं, ठीक है। ऑर्डर मैंने इसको बता दिया कि टू एन होता है। जैसे कि मान लिया हमारे पास एक ये है, कुछ एक ये एक टुकड़ा है कागज़ का इस टाइप से, ठीक है। हम इसको अगर एक बार ऐसे घुमा दें ऐसे करके एक बार घुमा देते हैं तो ये वाला पार्ट यहाँ पर आ जाएगा, ये वाला यहाँ पर आ जाएगा, ये वाला यहाँ चला जाएगा। लेकिन दो बार घुमाएं तो आप ही देखो उसको तीन चार बार अगर हम घुमा दें तो लौट के वैसा का वैसे ही बन जाएगा। मतलब मैं यहाँ पर थोड़ी देर के लिए ए लिख दूँ और यहाँ पर बी लिख दूँ, यहाँ पर सी, यहाँ पर डी, तो यहाँ ए जब यहाँ से एक बार घुमाने पे इसको यहाँ पे आ जाएगा ए, फिर दोबारा घुमाने पे ए यहाँ पर आ जाएगा, दोबारा घुमाने पर यहाँ पर आ जाएगा, चौ, चौथी बार घुमाने पर ए यहाँ पर वापस आ जाएगा। मतलब इसको फोर टाइम रोटेट करेंगे तो ये आइडेंटिकल नजर आएगा, जैसा था वैसा का वैसे ही हो जाएगा। इसलिए हम कह रहे हैं वाई की पावर फोर करने पर ये आइडेंटिटी देगा, ठीक है। D N D four, D four की बात करें अगर हम इस तरह थ्री डी थ्री करेंगे तो उसको तीन बार रोटेट कर देंगे, घुमा देंगे तो वो वहीं का वहीं लौट के आ जाएगा, ठीक है। ये इस तरह से ग्रुप फॉर्म करता है, ये स्ट्रक्चर इस तरह से फॉर्म करता है। चलिए मैंने इसको समझाने के लिए आपको ये एक एग्जाम्पल ले लिया है, कंस्ट्रक्शन ऑफ इसका डी फोर का कैसे करेंगे कंस्ट्रक्शन। अगर डी फोर की बात करें हम सबसे पहले, डी फोर क्यों लिया है, क्योंकि डी फोर इंपॉर्टेंट भी है, वैसे तो सारे इंपॉर्टेंट है, डी डी थ्री पे भी क्वेश्चन आ जाता है, डी फोर पे भी आ जाता है, लेकिन डी फोर को समझना थोड़ा ईजी है, इसको हम अपने स्ट्रक्चर से समझ सकते हैं और इसके ऊपर भी कई बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, इसलिए मैंने डी फोर को लिया है। ओके, तो डी फोर कैसे हो जाएगा, according to definition x to the power i y to the power j, x square equal to identity रहेगा ही रहेगा इसमें, जैसे डी एन में भी x to the power e पर ही आइडेंटिटी देगा, लेकिन फोर डी फोर है तो वाई की पावर फोर पे वो आइडेंटिटी देगा, जैसे वाई की पावर एन पे था उस तरह से, ठीक है। मतलब फोर टाइम उसको अगर आप रोटेट कर देंगे तो वो लौट के उसी पोजीशन पे आ जाएगा जैसा था, आइडेंटिकल दिखने लगेगा, ठीक है, आइडेंटिटी देगा फोर टाइम उसको रोटेट करने पर, ठीक है। X y equal to y inverse x, और ये आई बराबर zero one as it is, j की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक जाएगी अब जीरो वन टू थ्री तक, क्योंकि एन माइनस वन तक जाते हैं। Okay, order of D four कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, क्योंकि टू इंटू फोर। ओके, अब देखो ये मैं जो आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये कैसे रोटेट करते हैं। मान लेते हैं theta equal to three sixty, total three sixty है, मतलब टोटल जो है यहाँ से यहाँ तक, ये जो मैंने एक इस टाइप का फिगर ड्रॉ किया है, इसको हम चार बार घुमा दें, एक बार घुमाएंगे तो 90 डिग्री घूमेगा, दो बार घुमाएंगे वन एट्टी, फिर टू सेवेंटी, then three sixty. तो उसको एन से डिवाइड करें, मतलब अगर डी फोर के बारे में बात करें तो फोर से डिवाइड करें तो इसका मतलब थीटा की वैल्यू 90 डिग्री आ जाएगी। अगर हम डी थ्री की बात करेंगे तो थ्री से डिवाइड करेंगे, ठीक है, उस कंडीशन थ्री से डिवाइड करने पर तीन बार रोटेट करने पर हमें लौट के दोबारा से, तो हमें देखना पड़ेगा कि जैसे हम अगर फोर से डिवाइड करें तो 90 डिग्री आ रहा है, तो मतलब 90 90 90 90 चार बार रोटेट करेंगे तो हमें आइडेंटिटी मिलेगी दोबारा से। ओके, तो यहाँ पर डी फोर की बात हो रही थी इसलिए मैंने फोर से डिवाइड किया है। तो y इक्वल टू मतलब are not, मतलब कि जो भी फर्स्ट एलिमेंट है, एंड उसके बाद चार बार घुमाने पे जो मिलेगा हमें लौट के, वो जैसे हमने मतलब फोर टाइम्स का करेंगे, चार बार उसको रोटेट करेंगे तो लौट के दोबारा से हमारे पास आइडेंटिटी आ जाएगी फिर से। ओके, तो देखिए अब मैं क्या करता हूँ, मैंने इसको चार तरह से घुमा कर दिखाया है आपको, ठीक है, और फिर मैंने इसको फ्लिप करके दिखाया, मतलब इसको मैंने वर्टिकली, हॉरिजॉन्टली, डायगोनली किस किस तरह से इसमें पॉसिबिलिटी बन सकती है। तो मान लेते हैं सबसे पहले हमारे पास ये वाला एलिमेंट था A B C D, R naught मतलब कुछ किया ही नहीं इसमें, एज इट इज़, मतलब आइडेंटिटी। जैसे हम किसी नंबर में टू का मल्टी, किसी नंबर में आइडेंटिटी से मल्टीप्लाई करें, वन से मल्टीप्लाई करें तो वो लौट के एज इट इज़ आ जाता है। तो मतलब मैंने कुछ किया ही नहीं, आइडेंटिटी का आइडेंटिटी रह गया, ए बी सी डी तो लौट के ए बी सी डी आ गया। लेकिन जब मैंने इसमें 90 डिग्री से रोटेट किया इसे, तो आप देख लो जैसे यहाँ ए बी सी डी था तो ये ए ऊपर चला गया, ठीक है, ये ऐसे रोटेट किया मैंने ऐसे इस डायरेक्शन में, ठीक है, तो ये ए बी सी डी घूम के ऐसे बन गया। फिर मैंने इसको ए बी सी डी, वही जो सिंपल वाला पहले वाला था, उसको 180 से घुमाया, तो जैसे पहले एक बार घुमा था फिर दोबारा घुमा घुमा दिया, तो ए यहाँ पर था, अब ए यहाँ पर आ गया, ठीक है, दो बार घुमा दिया इसको। सिंपल चीज़ है, जैसे बचपन में खेलते खेलते हैं उस तरह की चीज़, और कुछ नहीं है। 270 किया तो तीन बार घूम गया, ठीक है। इस तरह से हमने, अगर मैं चार बार घुमा दूंगा तो लौट के फिर वही का वही आ जाएगा, ये A B C D A B C D दूंगा तो, क्योंकि ए यहाँ पर आ जाएगा, बी यहाँ, सी यहाँ, डी यहाँ, लौट के वैसे ही बन जाएगा। तो ये हो गया हमारे पास चार, zero, R ninety, R one eighty, R two seventy, मतलब रोटेशन। ओके, ये चार रोटेशन है। अब देखते हैं रिफ्लेक्शन को। अगर हॉरिजॉन्टली रिफ्लेक्ट करते हैं तो ए बी सी डी, ये हॉरिजॉन्टली था, मतलब मैंने इसको ऐसे घुमा सकता हूँ, तो ये ए डी ऊपर चले जाएंगे, बी और सी नीचे आ जाएंगे, ये बन गया, ठीक है। वर्टिकली रोटेट कर सकते हैं ऐसे, तो ये ए बी सी डी में ये ए बी इस साइड चले जाएंगे, सी डी इस साइड आ जाएंगे, ये आ गया। डायगोनली करते हैं तो ये देखो, डायगोनली जब घुमाएंगे तो ये इन पर तो कोई इफेक्ट पड़ेगा नहीं, ये तो यहीं कहीं इधर उधर, लेकिन हम ऐसे घुमा रहे हैं ना पंखे को, इसको, ये जो हमारे पास एक कार्ड है इसको ऐसे घुमा रहे हैं, तो ये तो डायगोनली घुमा रहे हैं, तो मतलब ये इसकी एक रोटेशन एक्सिस हो जाएगी, ये दोनों आपस में चेंज हो जाएंगे बी एंड डी, तो ये चेंज हो गए। ऑफ डायगोनली घुमाएंगे तो सेम उसी तरह से ये वाला एज इट इज फिक्स रहेंगे और ये दोनों फ्लिप कर जाएंगे, घूम जाएंगे। ए यहाँ पर था तो यहाँ पर पहुंच गया और सी इधर आ गया, ठीक है। तो ये पॉसिबिलिटी है हमारे पास टोटल एट पॉसिबिलिटी, इसलिए इसके अंदर आठ एलिमेंट होते हैं, एट एलिमेंट होते हैं डी फोर के अंदर, ठीक है। ये हम डी फोर का कंस्ट्रक्शन देख रहे हैं। तो चार तरह से इस तरह और चार तरह से इस तरह, ये ही पॉसिबिलिटी, इसके अलावा कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं है। आप मुझे बता ही नहीं सकते इसके अलावा कोई पॉसिबिलिटी भी है कि हम कैसे रोटेट करें, क्या करें, जो भी सोचेंगे वो इन्हीं के अंदर आ जाएगा, ठीक है। ओके, अब इसके बिहाफ पे हम एक इसकी टेबल बना सकते हैं, कंपोजिशन टेबल, कि कैसे करने से क्या लौट रहा है वापस। देखो, अच्छा ये तो वही हो गया डी फोर, तो डी फोर में हो गया आर नॉट, ये वाला R ninety, R one eighty, R two seventy, H V D D dash, ये नोटेशन है, ठीक है। Horizontal, vertical, diagonal, off diagonal को डी डैश से डिनोट किया है। तो ये इसमें आठ का एलिमेंट आ गए हमारे पास। ये वाले जो हैं आर वाले, ये सारे के सारे क्या कहलाते हैं, ये कहलाते हैं आपके रोटेशन, रोटेशन, और ये कहलाते हैं चारों के चारों आपके रिफ्लेक्शन।
ठीक है भाई, ये रिफ्लेक्शन हो गए, ये रोटेशन हो गए, ये हमारा डी फोर कंस्ट्रक्ट हो गया, डी फोर बन गया। कंपोजिशन टेबल देख लेते हैं इसकी क्या है। ये इसकी कंपोजिशन टेबल है, इसको समझना बहुत आसान है, कुछ नहीं है ये। ये सारे हमने जो भी एलिमेंट थे इसके R naught, R ninety, R one eighty, R two seventy, H V D, D dash इस साइड लिख लिए और सेम के सेम इधर भी लिख लिए, ठीक है, कंपोजिशन टेबल देखने के लिए। अब देखो R naught into R naught, तो आर नॉट ही आएगा, मतलब आइडेंटिटी का मल्टीप्लाई आइडेंटिटी में किया तो आइडेंटिटी आ गया। ऐसे आइडेंटिटी का आर नाइन्टी में करेंगे तो भी वापस आर नाइन्टी आएगा। आर नॉट मतलब आर नॉट का मतलब आइडेंटिटी एलिमेंट, वन एट्टी में करेंगे तो एज इट इज सारे के सारे ये एज इट इज कॉपी होके इधर आ गए, ठीक है। लेकिन अब नाइन्टी के केस में देखो आप, जब आर नॉट आर नाइन्टी का आर नॉट से किया, आर नॉट मतलब आइडेंटिटी, तो ये तो वापस लौट का आर नाइन्टी आएगा। लेकिन जब आर नाइन्टी का आर नाइन्टी से करेंगे तो वन एट्टी आ जाएगा। क्यों आ जाएगा वन एट्टी? देखो यहाँ पर इस चीज़ को आप ध्यान से समझो। यहाँ पर ये आपने आर इसको क्या किया, आर नाइन्टी से आपने रोटेट कर दिया यहाँ पर, ठीक है। अब मैं इसको एक बार अगर और आर नाइन्टी से रोटेट कर देता हूँ, आपको समझाने के लिए सिर्फ मैं इसको एक बार अगर और रोटेट कर देता हूँ तो आप देखो ये आर वन एट्टी बन जाएगा। ये वाला है ना, ये वाला, इसको एक बार रोटेट करो तो अभी ए यहाँ पर आया है, एक बार और घुमाएंगे ऐसे करके, मतलब नाइन्टी डिग्री से और घुमा देंगे तो ये ए यहाँ पर आ जाएगा, ये वाला लौट के, ठीक है। ये बी यहाँ पे तो बी नीचे चला जाएगा, सी यहाँ से खिसक के इधर आ जाएगा और डी यहाँ पर आ जाएगा। और आप देखो ये तो आर आर वन एट्टी है, तो ये आ गया वन एट्टी बन गया। तो आर नॉट के ऊपर आर नॉट एक बार इम्प्लाई किया हमने, सॉरी आर नाइन्टी के ऊपर आर नाइन्टी एक बार इम्प्लाई किया तो आर वन एट्टी बन गया। इसी तरह से ये वर्क करते हैं, ठीक है। तो देखो इसलिए मैंने यहाँ लिखा है ये, ये आर नाइन्टी में आर नाइन्टी से किया तो आर वन एट्टी। इसी तरह से जब आर नाइन्टी को आर वन एट्टी से करेंगे तो टू सेवेंटी बन जाएगा, मतलब उसको एक बार और रोटेट कर देंगे, ठीक है। उसके ऊपर आर नाइन्टी था, मतलब आर नाइन्टी और फिर आर वन एट्टी, इन दोनों को एक साथ करना है। जो नाइन्टी बना हुआ था, ठीक है, उसमें वन एट्टी और कर दो, तो मतलब दो बार और रोटेट कर दो उसे, तो इसका मतलब वो आर टू सेवेंटी बन जाएगा, ठीक है। इसी तरह से अगर हम आर नाइन्टी को आर टू सेवेंटी पे करेंगे तो टू सेवेंटी तो हो ही चुका था पहले वहाँ तक, फिर उसको एक बार और रोटेट कर दिया तो वो लौट के वही आ गया प्रीवियस वाला पहले जो स्टार्टिंग में था, ठीक है, वही बन गया, मतलब आर नॉट ही बन गया वो, तो लौट के फिर सेम आइडेंटिटिकल वैसे दिखाई देने लगा, क्योंकि चार बार रोटेट करने से तो वापस वही का वही मिल, मिल जाएगा हमें। क्लियर समझ रहे हो ना बात ये, इस वजह से ये मिल गया हमें आर नॉट. अब आर नॉट को जो सॉरी आर नाइन्टी को अगर हम एच पे अप्लाई करते हैं तो देखो क्या बन, यहाँ लिखा मैंने डी डैश बन जाएगा। देखते हैं इसको भी, ये देखो यहाँ पर आर नाइन्टी था ये वाला, ठीक है, ये आर नाइन्टी था, इसके ऊपर हमने कहा कि एच को अप्लाई करना है, एच को करना है, डी को करना है, पहले किसी को कर लो, अकॉर्डिंगली बनते चले जाएंगे। ये देखो एच को किया, ठीक है, तो ये आप ऐसे कर लो कि एच, हम इसमें ना इधर से चलते हैं बेसिकली इस साइड से लेकर कि एच के ऊपर हमने आर नाइन्टी को अप्लाई किया तो डी डैश बनना चाहिए। एच के <coughs> सॉरी एच के ऊपर ये था एच, ये था एच, इसके ऊपर आर नाइन्टी को अप्लाई करो, आर नाइन्टी, आर नाइन्टी मतलब एक बार इसको रोटेट कर दो, ये ए को यहाँ पहुँचा दो, मैं यहाँ बना लेता हूँ रफली समझाने के लिए आपको। इसको इधर पहुँचा दिया और इसके ऊपर आई नाइन्टी लगाने ना, नाइन्टी लगा रहे हैं इसके ऊपर, नाइन्टी डिग्री से रोटेट कर दो, ए इधर आएगा और डी नीचे आ जाएगा, यहाँ पर सी के सक इधर चला जाएगा और बी यहाँ पर आ जाएगा। देखो ज़रा इस वाले को देखो और इस वाले को देखो, दोनों सेम ही तो है ना, क्योंकि ये ये क्या है, डी डैश ही तो है ये। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब एच के ऊपर आपने आर नाइन्टी को लगाया तो वो लौट के मिल गया हमें डी डैश, ठीक है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर लिखा है इस कंपोजिशन टेबल में डी डैश, ठीक है। बच्चे ध्यान रखेंगे हम इधर से लगाते हैं, जैसे हम लिखा है यहाँ पर आर नाइन्टी एच, तो पहले क्या करेंगे एच देन आर नाइन्टी, इधर से डायरेक्शन इसकी ऐसी रहती है। इसी तरह से बाकी भी सारे ऐसे बनते जा रहे हैं। ये बहुत सिंपल है पूरी टेबल बनाना, कोई किसी को डाउट है तो मुझसे पूरी टेबल को मैं समझाऊंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा। है एक ही प्रोसीजर, कुछ नहीं इसके अंदर दूसरा करना, अकॉर्डिंगली अप्लाई करते चले जाए, नया एलिमेंट मिलता चला जाएगा। आप ही देखोगे इस पूरी टेबल के अंदर सिर्फ ये आठ ही एलिमेंट हैं, ठीक है, अलग अलग पोजीशन पर। कहीं भी इन आठों एलिमेंट से R naught, R ninety, R one eighty और डी डैश तक कोई भी एलिमेंट से बाहर नहीं आएगा, ठीक है। तो ये है इसकी कंपोजिशन टेबल डी फोर की। तो कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं, क्या होता है डी फोर कंपोजिशन टेबल क्या होती है, आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी किसी को डाउट है तो मुझको कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस कैसे होते हैं उनको हम आगे जो नेक्स्ट लेक्चर है हमारा उसमें डिस्कस करेंगे वन बाई वन करके। ये सारा मैं डिस्कस कर रहा हूँ C S I R NET J R F और जितने कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, IIT JAM, उन सभी का सिलेबस, ठीक है guys. Okay, thank you, and if you like the content please like and subscribe the channel. Thank you so much again.